नमस्कार दोस्तों, टूरीजम रीडिफाइंड के नए एपिसोड में आपका स्वागत है काना की इसकड़ी में हम देखेंगे यहां पाये जाने वाले वनस्पतियों के बारे में जिसमें साल, पलाश, हर्रा, बहरा, इत्यादी, प्रमुख है साल, जो की एक प्राकृतिक एवं धार्मिक द्रिष्टिकोर से बहुती महत्वपूर वनस्पति है तथा इसका उलेक अनेक प्राचिन धार्मिक ग्रंथों में भी मिलता है यहां की स्थानी जन जाती साल या साज़ा व्रक्ष को बड़ा देव के नाम से पूस्ती है जो यह दर्शाता है कि भारती संस्कृति प्राचिन काल से ही प्रक्रती पूजन एवं पर्यावलन संदक्षन की पोशक रही है आईए साल एवं अनुवलन स्पतियों से जुड़े तथ्यों के बारे में जानते हैं मित्रो आपका स्वागत है 940 वर किलोमेटर में फैले कानन नेशनल पार्क के बाहर इस्तित बफर जोन में यह जो बफर जोन है यह भी वन्य प्राणियों से वैसा ही समर्द है जैसे की कानन नेशनल पार्क इस जगह पर भी आप जो हैं बिना टिकड लिए यात्रा कर सकते हैं मित्रो इस जगह पर साजा जो की साल के नाम से जाना जाता है साल व्रक्ष जो की बॉद्ध और हिंदू दोनों धर्म में पूजनी होता है और जो यहां रहने वाले ट्रैप्स के लिए कल्प व्रक्ष के समान है साल के व्रक्ष के नीचे ही माना जाता है कि लुम्बनीवन में बुद्ध का जन्म जो 563 इसा पूरू हुआ था माया देवी ने इसी साल के व्रक्ष के नीचे बुद्ध को जन्म दिया था मित्रो यह जो साल का व्रक्ष है यह माना जाता है भगवान विश्नु को भी बहुत ज़्यादा पशंद है इनी घने साल की व्रक्षों के बीच में और साथ में यहां पर तेंदू, हर्रा, बहरा इसके लावा यहां पर और कई लोकल प्रयातियों वाले व्रक्ष पाय जाते हैं इनमें पलास भी प्रमुक है पलास व्रक्षों के बारे में बता देए, यह जो पलास का व्रक्ष है, यह चारो और यहाँ पर फुल किलते हैं, तो मार्च के महने या होली के बाद इसमें लगे हुए लाल फुल के काने से जंगल की जुआला के नाम से भी जाना जाता है साल से जुड़े अन्य तत्थों के बारे में और जानते हैं से जंगलों का जो है विसेस जो है आच्छा दन इस जगह पर हैं, तो मित्रों यदि आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पाए जाने वाला जो साल का व्रक्ष है, जो तीस पैतिस से चालीस पचास मीटर तक हाइट का हो जाता है, साल के ब्रक्ष की खास बात यह है, यह जो साल के ब्रक्ष है, इसी कान आपने देखा होगा, कि यह जो साल के ब्रक्ष है, इसकी मजबूती इतनी ज़्यादा होती है इन ब्रक्ष की, कि यह सबसे मजबूत लकड़ी है, यह इतना भारी होता है, कि अगर यह ताजी लकड़ी को डाला जाए, तो पानी में तैरता भी पानी में डूब जाता है ये कीटों से और सड़ने से बचा हुआ रहता है इसी कान से रेलवे के स्लीपर भी साल के ब्रक्ष के बनाए जाते थे ये ब्रक्ष अत्रन्थी सुब और आदिवाशियों के लिए जैसा कि मैंने बता है कल्प रक्ष माना जाता था इनी साल कर्वाइ की मिट्टी को बनने में 7000 वर्स लग जाते हैं मित्रों यहां पर आप देखेंगे कि हुमस वगेरे कैसे बनता है यह जो पत्तियां है जो गिरती है इनका कारवनिक रूप से अब घटन होता है इससे हुमस नामक जो है मरदा बनती है जो जैविक तक्तों से नहीं बोल पा रहे हैं। तो अब मरा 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 मराम बोलें तो जब उन्होंने मरा मरा करते हुए राम नाम से उनका जब तार हो गए या उनका पूरे लगातार लेते रहे तब उनके पाप पूरे कटने के बाद में वो बाम्बियों से पूरी तरह परिपोर्ण हो गए और जब उनके वरक्ष में उसमें पत्या निकली है और वापिस जब उनकी तपश्या सपल हुई तो महरसी ओलमी की कहला है महरसी ओलमी की ने रामान की रचना की मित्रों इस प्रकार से आप देखेंगे यहाँ पर बहुत सारे कीट नी साल व्रक्षों को नश्ट करने के लिए इनके जीवी तवस्था में कीट लगता है जिसका नाम साल बोहरर है इस कीट के काण भारी मातरा में साल की व्रक्षों का नुकसान होता है दोस्तों अगर यह वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और इस सीरीज के अंगले वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद